Hello student, welcome to Coherent English Classes. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कमर। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Coherent English Classes और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के 100 मार्क्स इंग्लिश की किताब Rainbow Part-2 के chapter number 7 a child is born, जो कि Germaine Greer के द्वारा लिखा गया एक आर्टिकल है, मतलब एक एस्से है, जिसके अंदर जो Germaine Greer एक ऑस्ट्रेलियन राइटर है, उन्होंने जो है भारतीय जो महाद्वीप है, मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, और यूरोपियन मतलब जो यूरोप और भारत के बीच में एक तुलना किया है कि यूरोप के अंदर लोग अपने बच्चे की जो परवरिश होती है वो कैसे करते हैं और इंडिया के अंदर यानी इंडियन जो है वो अपने बच्चे की जो परवरिश कैसे करते हैं। यहाँ पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात की गई है, जिसके अंदर आपको इंडिया, पाकिस्तान, बर्मा और बांग्लादेश, नेपाल, ये सारा इलाका जो है इसके अंदर इंक्लूड होता है। ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहलाती है। तो ये बहुत ही अच्छा लेख है जिसे हम लोग जो है line by line Hindi English translate करके इसको पढ़ेंगे और आपको बड़ी आसानी से ये समझ में आ जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Germaine Greer जो है, मतलब ये जो ऑथरेस है, लेखिका है Germaine Greer, उनकी जीवनी के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं सबसे पहले। उसके बाद फिर जो है इस एस्से का जो है लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन करेंगे और फिर इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Germaine Greer को देख लेते हैं। देखिए Germaine Greer, Germaine Greer जो है, इनका जो आ, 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 पैदाइश है, मतलब इनकी जो जन्म है वो उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। Born and educated in Australia, ये जो है पैदा भी हुई, मतलब जन्म भी लिया और जो है शिक्षित भी हुई, मतलब शिक्षा भी प्राप्त की। कहाँ से की? ये ऑस्ट्रेलिया से की। ये बहुत ही बेहतरीन ऑब्जेक्टिव हो सकता है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि मोस्ट ऑफ द केस में हमारे जो ऑथर होते हैं या तो अमेरिकन होते हैं या ब्रिटिश होते हैं या फिर कुछ इंडियन ऑथर होते हैं। ये जो ऑथरेस है ये ना अमेरिकन है ना ब्रिटिश है, ये कहाँ की रहने वाली है? ये ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है। तो यहाँ पे क्या होता है, कंफ्यूजिंग होता है, याद रख लीजिएगा। हो सकता है कि आपके एग्जाम में पूछ दे कि dot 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 is an Australian authoress, तो वहाँ पे जो है सो फिर आपको तीन uh, या चार ऑप्शन दे देगा और उसमें से फिर आपको एक ऑप्शन को टिक करना। तो याद रखिएगा ये जो Germaine Greer है, Germaine Greer जो है, उनका जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? ऑस्ट्रेलिया के अंदर हुआ था। Is a famous feminist writer, ये जो है क्या है, एक प्रसिद्ध फेमिनिस्ट राइटर। फेमिनिस्ट का मतलब क्या होता है? देखिए फेमिनिस्ट का मतलब होता है नारीवादी, मतलब कि वो लेखिका जो नारी, मतलब जो औरत जात है उस जात के के बारे में जो है अपनी आवाज़ को बुलंद करती है, उसके हक में लिखती है, मतलब कि कोई महिला सशक्तिकरण के बारे में जो मतलब लिखती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, फेमिनिस्ट कहते हैं। फेमिनिस्ट का मतलब कि नारीवादी, मतलब कि नारी की पक्षधर, मतलब कि जो औरत है या महिला समाज है उसकी पक्षधर, उसके बारे में बोलने वाला, उसका पक्ष लेने वाला, उसे हम क्या कहते हैं, फेमिनिस्ट कहते हैं। समझ में आ गया? तो ये जो है क्या है, फेमस फेमिनिस्ट राइटर है। In her well known works, और इनकी जो प्रसिद्ध काम है, यानी इनकी जो प्रसिद्ध रचना है, इनकी जो प्रसिद्ध किताब है, आर्टिकल्स है या एसे है, लेख है, उसमें क्या क्या है देखिए, the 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 female eunuch nineteen seventy seventy, मतलब जो एक फीमेल इनॉन्च करके जो है 1970 ईस्वी में इन्होंने जो किताब लिखी। Sex and destiny the politics of human fertility 1984 में, ये sex and destiny the politics of human fertility ये भी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में इनकी किताब है, जो कि बड़ी फेमस किताब है। उसके बाद जो है दूसरा है द चेंज 1991 में, और 1991 में इन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम क्या था, द चेंज नाम का किताब था, ठीक है। She explore the social and cultural aspect of the life of a human. वो क्या करती हैं, एक्सप्लोर करना। एक्सप्लोर करना का मतलब खोज करना, किसी चीज़ का पता लगाना, उसे हम लोग क्या करते हैं, उसको जो है एक्सप्लोर कहते हैं। तो ये जो है सोशल और कल्चरल एस्पेक्ट जो है, यानी कि जो महिला के जीवन के सामाजिक और सांस्कृतिक पहलू जो है उसकी पड़ताल करती हैं किसके अंदर, ये जो लेख है इसके अंदर, यानी कि इसमें जो है हर समाज की, चाहे यूरोपियन समाज की महिला हो या भारतीय समाज की महिला हो, उसकी सामाजिक और जो सांस्कृतिक पहलू है उसकी पड़ताल करती हुई दिखती है किसके अंदर, इस लेख के अंदर। शी बिलीव दैट, वह मानती है, social cultural practice are design to suit male interest. Her feminist जो होती है, हर महिलावादी जो लेखिका होती है, उसकी ये एक सोच जो है बड़ी डोमिनेट होती है कि जो सामाजिक जो लेवल पे, मतलब हर समाज के अंदर जो है पुरुष जो होता है क्या होता है, प्रधान होता है उस समाज का। मतलब ये जो है हर जो नारीवादी लेखिका है उसकी सोच है। तो इनकी भी सोच ये है कि सोशल और कल्चर यानी सामाजिक और जो है सांस्कृतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जो प्रैक्टिस है वो इस तरह से डिज़ाइन किया गया, इस तरह से बनाया गया है जो कि जो मेल है, मतलब जो पुरुष है, उसके लिए, उसको, उसके इंटरेस्ट यानी उसकी जो हित है उसके अनुरूप बनाया गया है, मतलब उसके हिसाब से बनाया गया है, उसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए बनाया गया है। एट द सेम टाइम, साथ ही साथ, दे फर्दर सब्जुगेट वीमेन, और इससे क्या होता है कि ये जो हमारी जो प्रथा है या हमारी जो प्रैक्टिसेस हैं वो क्या करती है, पुरुष को तो हक देती ही देती है, साथ में क्या करती है, औरतों को अपने अधीन कर लेती है। मतलब कि औरत को सताने के लिए और पुरुष की जो है समाज के अंदर रुतबा बढ़ाने के लिए जो है ये सारी प्रैक्टिसेस होती है। ये मानना है किसका, Germaine Greer का। द प्रेजेंट पीस, प्रस्तुत खंड, यानी जो अभी जो हम लोग पढ़ेंगे a child is born जो है वो जो प्रस्तुत खंड है a child is born is extract from her book Sex and Destiny the Politics of Human Fertility. ये जो कहाँ से लिया गया है, a child is born जो लिया गया है वो उनकी किताब है, मतलब जो Germaine Greer की किताब है जिनका नाम है Sex and Destiny the Politics of Human Fertility, उसका ये छोटा सा अंश है, यानी पूरी किताब तो नहीं है लेकिन छोटा सा अंश है जो अभी हम लोग पढ़ेंगे। It's explore the cultural Peculiarities of East and the West regarding child birth and parents children relationship. और इसमें जो है दर्शाया गया है, क्या दर्शाया गया है, पेक्युलरिटीज़, पेक्युलरिटी मतलब विशेषता, मतलब कि यूरोप के समाज के अंदर जो बच्चा पैदा होता है, चाइल्ड, देखिए यहाँ पर चाइल्ड बर्थ और पेरेंट चिल्ड्रन रिलेशनशिप, यानी जो बच्चे और अभिभावक में, मतलब जो गार्जियन और बच्चे के अंदर का जो रिलेशनशिप होता है, जो संबंध होता है, और बच्चे की पैदाइश की जो प्रक्रिया होती है यूरोप के अंदर, वेस्ट मतलब जो पश्चिमी समाज है यानी कि यूरोपियन समाज है उसके अंदर, और जो ईस्ट मतलब कि जो भारतीय समाज है, भारतीय सब कॉन्टिनेंट है, उसके अंदर जो बच्चा कैसे पैदा होता है इसकी प्रक्रिया को बताया गया है। दोनों के बीच में जो है क्या किया जाए, कंपेरिजन किया गया, और जो बच्चा मतलब और बच्चा और उसका जो अभिभावक है उसके बीच में ये दोनों समाज के अंदर जो रिलेशनशिप होती है, जो संबंध होती है, उसको दर्शाया गया है। तो ये रहा आपका a child is born, जो कि Germaine Greer की जीवनी के बारे में थोड़ा सा अंश। अब हम लोग क्या करते हैं, a child is born को पूरा जो चैप्टर है उसके पैराग्राफ को लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, उसको समझाने की कोशिश करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। A child is born, paragraph number 1। The way of managing childbirth in traditional societies are many and varied. यानी कि पारंपरिक समाज जो है उसमें प्रसव मतलब बच्चा पैदा करना, प्रसव का मतलब क्या होता है, बच्चा पैदा करना। तो समाज, पारंपरिक समाज में जो प्रसव के जो प्रबंधन है, उसकी जो, उसका जो प्रबंधन किया गया है, उसके जो तरीके जो है क्या है वो अलग-अलग है और विभिन्न है। देखिए यहाँ मैनी का मतलब बहुत सारा और वेरी, वेरी का मतलब it's very, मतलब ये जो है चेंज हो, हो, होने, होते रहना, उसको वेरी कहते हैं। तो वेरीड मतलब जो हमारे समाज के अंदर जो बच्चा पैदा करने का जो प्रोसीजर है वो बहुत तरह का है। हर इलाके के अंदर अपना अपना जो है सो रीति रिवाज है, अपनी प्रथा है, उसके हिसाब से बच्चे की पैदाइश होती है। देखिए ना आप, हिंदू समाज के अंदर बच्चे का मुंडन होता है, समाज, मुस्लिम समाज के अंदर नहीं होता है। तो हर समाज का, चाहे वो जात के बेस पे हो या फिर धर्म के बेस पे हो या इलाका के बेस पे हो, तो हर समाज का अलग-अलग और बहुत सारा तरीका है बच्चा पैदा करने का। मतलब बच्चा का जो पैदा होता है उसका जो, उसका जो प्रोसेस है वो अलग बहुत तरीके का है। देयर यूजफुलनेस, इसकी जो महत्वता है, स्टर्म, स्टर्म का मतलब होता है निकालना किसी से। स्टर्म का मतलब जैसे मान लीजिए कि हमने अभी stem juice from the orange, मतलब कि हमने जो है ऑरेंज से, जो ऑरेंज होता है उससे जूस निकालना, तो निकाल लेना, निचोड़ लेना, उसको स्टर्म्स कहते हैं, ठीक है। तो stems directly from the fact, सीधे इस तत्व से जन्म लेती है, that they are accepted culturally and collectively, कि ये जो है मतलब जो प्रसव मतलब बच्चा पैदा करने का जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, वो सांस्कृतिक और सामूहिक रूप से जो है क्या है, अपनाई गई है। So that the mother do not have psyche burden of reinventing the procedure, ताकि माताओं को मनोवैज्ञानिक बोझ की प्रक्रियाओं को पुनः झेलना न पड़े। यानी हमारे समाज के अंदर जो, अ, बच्चा पैदा करने का जो, अ, अ, प-, बच्चा पैदा जो होता है उसकी जो रीति रिवाज है वो इस तरह से डिज़ाइन की गई है, उससे ये इस तरह से डिज़ाइन की गई है कि इसमें जो है माँ जो होती है उसे जो सेफनेस, मतलब कि उसे जो सुरक्षित महसूस होने लगता है, और जो ये जो प्रोसीजर होता है बच्चा पैदा करने का उसके अंदर उसके ऊपर जो साइकी बर्डन होता है, एक मनोवैज्ञानिक जो बोझ होता है, उसको जो झेलने की क्षमता आ जाती है, यही कहती है लेखिका इसके अंदर। अगर आप बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के टीचर हैं या स्टूडेंट हैं तो आप हमारी किताब यानी Coherent English Classes की एक किताब निकलती है जिसका नाम है रेनबो स्नैपशॉट, और ये रेनबो स्नैपशॉट के अंदर इसकी विशेषता ये है कि इस किताब के अंदर पूरी चैप्टर का लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन रहता है, और साथ में जो है इसके अंदर आपको प्रोनाउंसिएशन, मतलब यहाँ देखिए आप नीचे में जो है प्रोनाउंसिएशन उच्चारण भी जो है यहाँ पे दे दिया हुआ रहता है। देखिए ये पूरा जो है इंग्लिश में the way of managing child birth is traditional society are many and varied, इस तरह से हिंदी में भी दिया रहता है, तो उच्चारण भी आपका हो जाता है। तो आसानी से आप घर बैठ के जो है इस किताब को मंगवा सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। अगर पढ़ाने के लिए कोई कोचिंग खोलना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये किताब बहुत ही बेहतरीन किताब है, आप मंगवा सकते हैं। आ, इसके साथ साथ अगर आप टीचर हैं और अपनी कोचिंग क्लासेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इसका पीडीएफ फाइल भी अपनी कोचिंग के नाम से बनवा सकते हैं और आसानी से आप अपने, अ, जो एरिया के अंदर इसको पढ़ा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर अधिक जानकारी के लिए आप मुझे 9065 यानी कि nine zero six five eight two nine eight six two पे कॉल कर सकते हैं और अधिक जानकारी आप ले सकते हैं। ठीक है। Even though the pol-, uh, potential catastrophe are alive in the memory of the community, हालांकि इसके बावजूद जो है मतलब महिला के अंदर जो है बच्चा पैदा करने के प्रति जो सुरक्षा का भाव जो है सो हो जाने के बावजूद क्या होता है कि जो कैटेस्ट्रॉफी है, कैटेस्ट्रॉफी का मतलब क्या होता है, कैटेस्ट्रॉफी का मतलब जो होता है वो जो है, आ, मतलब जो खतरा होता है उसको कहते हैं कैटेस्ट्रॉफी, मतलब खतरा, मतलब आने वाला जो खतरा होता है उसके अंदर। तो ये भाव पैदा होने के बावजूद भी क्या होता है कि पोटेंशियल यानी संभावित जो खतरा होता है वो जो है समाज के अंदर यानी हमारी जो सोसाइटी है उसके अंदर ये, अ, मेमोरी जो है अलाइव रहती है। मतलब देखिए अगर 100 माँ जन्म देती है बच्चे को तो उसमें से ज़रूर है कि 5-6 माँ जो है क्या होती है उसको बच्चा जन्म देने के पर, के समय ही जो है उसकी मृत्यु हो जाती है या कुछ ऐसी घटना घट जाती है जिसमें माँ जो है सो, अ, अपनी जो सेहत है उसको खो देती है। तो यही कहा जाता है कि इसके अंदर इस तरह की डिज़ाइन तो की गई है प्रथा, लेकिन इस प्रथा को डिज़ाइन करने के बाद भी जो है संभावित जो खतरे हैं वो भी समाज के अंदर जो है रहता ही है।
And the index of anxiety is high, और बेचैनी का जो पारा होता है वो चढ़ा हुआ रहता है। मतलब हर माँ बाप जैसे ही बच्चा पैदा करने का समय होता है, नौवां महीना होता है किसी माँ को, और उस समय क्या होता है कि उस समय जो है सो मतलब सारे घर के जो स्पेशली जो परिवार के लोग होते हैं या समाज के लोग होते हैं, पड़ोसी होते हैं, उनके ऊपर जो एंजाइटीज़ होती है, मतलब जो बेचैनी होती है वो बढ़ जाती है। जैसे जैसे समय नज़दीक आता है उसके खतरा की वजह से जो है उनके बीच उन, उनके सर पे जो है क्या होता है, बेचैनी जो है वो बढ़ जाती है। A ritual approach to pregnancy, गर्भावस्था के लिए कर्मकांड वाला जो दृष्टिकोण है, which hems the pregnant women about with taboos and prohibition help make the anxiety manageable. जो गर्भवती महिलाओं को निषेध और मनाही से चारों ओर से झांप लेती है और घबराहट को वश करने में म-, अ, मदद करती है। इसका मतलब ये हुआ कि इसके साथ साथ मतलब बच्चा पैदा करने के साथ साथ इसके अंदर टोना टोटका भी होता है, मतलब इसके अंदर झाड़ फूक टोना टोटका भी करते हैं। सब समाज के अंदर अलग अलग तरीका का होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई गर्भवती महिला है तो उसे कहा जाता है कि आप शाम को ना जाएं, या फिर इस तरह का हमारे समाज के अंदर इस तरह की व्यवस्था है कि अगर मान लीजिए कि कोई गर्भवती महिला है और उसको जो है सो चंद्र ग्रहण या जो है सो, अ, सूर्य ग्रहण होता है तो उसे जो है वो दिखाई नहीं दिया जाता है। इससे ये माना जाता है कि बच्चा जो है क्या होगा, अपंग पैदा होगा। तो ये जो टोना टोटका है ये भी समाज के अंदर होता है। इससे क्या होता है कि इससे, अ, दिल के अंदर देखिए कुछ हो ना हो, लेकिन इससे क्या होता है दिल के अंदर क्या होता है, एक, अ, जो सेफ्टी की जो भावना पैदा होती है, मतलब जो लड़की होती है वो भी, घर वाले वो भी, कि इससे जो होता है कि सेफ बच्चा पैदा होगा, ये उम्मीद लगाया जा सकता है। तो इस तरह की जो चीज़ है वो भी होती रहती है। अ वीमेन, एक महिला, who observe all the prohibition, जो सभी बंधनों को निभाती है, यानी ये सारा टोना टोटका खाना पीना सारा चीज़ को निभाती है, and carry out all the rites, और सभी रस्म रिवाज को पूरा करती है, will be actively involve in holding unknown at bay, वो सक्रिय रूप से किसी भी अनहोनी को दरकिनार कर देती है, यानी कि टाल देती है। मतलब ये सारा चीज़ निभाने के बाद उसके दिल में ये भावना जो है पैदा हो जाता है कि अब जो है उसके बच्चे के साथ या उसके साथ जो है कुछ अनहोनी नहीं होने वाली है। She will have other reinforcement, उसके पास और दूसरे बलवर्धक यानी हिम्मत देने वाले जो साधन होते हैं वो भी रहते हैं। जैसे देखिए आज यूरोप के अंदर और हमारे देश के अंदर, देखिए हमारे देश के अंदर क्या होता है कि जैसे ही कोई महिला, मतलब कोई गर्भवती महिला अपने बच्चे को जन्म देती है तो उस सबसे पहले उसको मैके में बुलाया जाता है, तीन महीना पहले बुला के फिर उसको क्या किया जाता है, उसकी जो है अच्छा खाना, मतलब जो स-, उसके घर में कोई लोग खाते हैं उससे भी बेहतर खाना उस महिला को खिलाया जाता है। माँ बाप उसकी देखभाल करते हैं और जो घर की महिला होती है वो हमेशा जो उसका ख्याल रखती है। लेकिन यूरोप के अंदर देखिए क्या होता है, यूरोप के अंदर कोई महिला अगर गर्भवती होती है तो वो क्या करती है, लास्ट जो महीना होता है, महीना का मान लीजिए चार रोज़ या पाँच रोज़ बच्चे जन्म देने से पहले वो किसी हॉस्पिटल में चली जाती है। ना वहाँ पे माँ होता है, ना बाप होता है, ना पड़ोसी होता है, ना घर के अंदर भाभी होती है, कोई भी नहीं होता है।
और वहाँ पे अकेले जो है वो महिला जो है बच्चा जन्म देती है। तो ये जो हमारी री, ये एक तरह की हमारी री इन्फोर्समेंट होगी ना, री री इन्फोर्समेंट का मतलब होता है यानी कि किसी को मदद देने वाला, बलवर्धक जो होता है उसको कहते हैं। तो ये हमारे लिए ये भी होता है कि हम चारों तरफ से घिरे हुए रहते हैं, चारों तरफ से सोसाइटी में हमारे अंदर जो महिला स्पेशली जो बच्चा जन्म देती है उसके अंदर क्या होता है कि उसके अंदर ये भाव पैदा हो जाता है कि हम जो है सिक्योर हैं, है ना। For many of the ritual observance of pregnancy, गर्भधारण के बहुत सारे जो रीति रिवाज के अनुसरण में इन्वॉल्व शामिल होता है द पार्टिसिपेशन ऑफ अदर, दूसरे लोगों की भागीदारी, हु शुड सपोर्ट हर, जिसे उसकी मदद करनी चाहिए, जैसे प्रिलिमिनरी हर हस्बैंड, मुख्य रूप से जो है यानी जो उस गर्भधारण यानी बच्चा पैदा करने में जो एक तो महिला भागीदार होती ही होती है, मतलब मुख्य रोल जो है वो निभाती है, लेकिन उसके साथ साथ भी दूसरे लोग हैं जो कि मुख्य किरदार निभाते हैं। उसमें सबसे पहला कौन है मुख्य रूप से उसका जो पति होता है वो, then her kin folk. Kin folk का मतलब होता है नाते रिश्तेदार जो होते हैं उसको कहते हैं। तो उसके बाद जो उसके रिश्तेदार होते हैं जैसे भाभी हुई, माँ हुई, बहन हुई, तो ये सब भी जो है उसके अंदर मुख्य रोल निभाते हैं। And then other member of her community, और फिर उसके बाद उस कम्युनिटी के दूसरे जो मेंबर होती है महिला, जैसे उस पड़ोस के लोग, आस पड़ोस के लोग, समाज के लोग, तो ये भी जो है एक मुख्य भागीदारी निभाते हैं। सम ऑफ दीज बिहेवियर, इनमें से कुछ व्यवहार यानी आचरण, will be sensible and useful, तर्क संगत भी होता है और उपयोगी भी होता है। अदर मैजिकल, दूसरे जो होते हैं वो दिलकश होते हैं, मतलब कुछ फैंटेसी पैदा करने वाले होते हैं। बट दे विल ऑल, पर ये सभी increase her sense of security and conviction, उसके सुरक्षा और आस्था की भावना को बढ़ा देते हैं। किसके? जो महिला होती है, जो बच्चा जन्म देने वाली महिला होती है, गर्भवती महिला होती है, उसकी जो सुरक्षा है और उसकी जो आस्था, एक विश्वास जो है, उसकी भावना को बढ़ा देता है। That she is conducting the pregnancy, कि वह जो है गर्भ का संवहन कर रही है, not it is conducting her, ना कि उसका जो संवहन कर रही है। यानी कि जो महिला है उसकी गर्भधारण का जो सम्मान करती है, ना कि जो गर्भधारण उस महिला के सम्मान करती है। इसका मतलब ये हो गया कि महिला के अंदर देखिए सबसे बड़ी चीज़, आपको अगर कहीं घर का सपोर्ट हो तो हम ये कहने की कोशिश करते हैं कि देखिए अगर मान लीजिए आप सीए बनना चाहते हैं या फिर आप जो है आईपीएस ऑफिसर बनना चाहते हैं, अगर घर का सपोर्ट अच्छा हो तो आप बन सकते हैं। कोई नॉर्मल आदमी भी जो है आईपीएस बन सकता है कि घर से आपको पैसा मिला, सही समय पर सही कोचिंग ज्वाइन किया और आप आईपीएस बन गए। लेकिन घर के अंदर खाने को नहीं है और आप आईपीएस की अगर तैयारी कर रहे हैं तो क्या आप बन पाएंगे? कोशिश करने पर तो सारी चीज़ पॉसिबल होता है, लेकिन प्रोबेबिलिटी जो होती है, संभावना जो होती है वो ये होती है कि अगर 100 आदमी अगर कोशिश करेगा, मतलब गरीब का बच्चा जिसके घर में खाने को तक के लिए नहीं है, तो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो बच्चा होगा जो कि पास कर पाएगा, बाकी 98, 97% जो बच्चा होगा वो फेल हो जाएगा। तो सबसे बड़ा चीज़ यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यह है कि जो सपोर्ट होता है बैकअप में, आपके परिवार का, आपकी फैमिली का, आपके समाज का, ये जो है बैकअप क्या करता है, आपको कोई कठिन से कठिन काम भी हो वो करने पर जो है आपको आसानी पैदा कर देता है। तो यही समझाने की कोशिश करती है लेखिका कि हमारे जो समाज यानी इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर क्या होता है कि यहाँ पे जो महिला होती है और महिला जो गर्भ, गर्भवती महिला होती है उसके अंदर जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी मतलब कि जो सुरक्षा और जो कन्विक्शन जो मतलब आस्था की जो भावना है वो बढ़ जाती है, क्योंकि इसमें सिर्फ महिला ही जो है गर्भधारण के समय अपने बच्चा पैदा करने में सिर्फ महिला ही नहीं जूझती, उसके अंदर समाज के लोग भी होते हैं। अगर किसी महिला को, गर्भवती महिला को 12 बजे रात को अगर उसके दिमाग में या उसके सर में दर्द होने लगता है तो महिला जाके अपने से खुद टैबलेट नहीं लाती है, घर के अंदर के जो मेंबर्स होते हैं वो लाके उसको 12 बजे रात को भी कहीं से भी डॉक्टर को उठाकर उसकी जो है सेवा भक्ति करवाते हैं। तो इससे क्या होता है कि एक सिक्योरिटी जो होती है, एक सुरक्षा की जो भावना है वो उसके अंदर पैदा हो जाती है। The remnant of this kind of prophylaxis can be found in persistent of old wife tales about the pregnancy. समान रूप से इस तरह के जो है गर्भ निरोधक उपचार के अवशेष यानी जो प्रमाण है प्रमुखता के साथ टोना टोटका वाली कहानियों में गर्भधारण के विषय में मिलता है। Even in our own super rational and confuse life style, हमारे अपने अति तर्क संगत और व्याकुल जीवन शैली में भी मिल सकता है। मतलब लेखिका अपने जो यानी यूरोप की रहने वाली है, वेस्टर्न समाज की रहने वाली है, उसके अंदर भी जो है उसका मजाक उड़ाते हुए कहती है कि हमारा जो तर्क संगत जो हम हमेशा हर चीज़ जो है सुपर रेशनल है, मतलब हर चीज़ लॉजिक के बेस पे सोचते हैं, और हमारा जो लाइफ स्टाइल जो कि कंफ्यूज कर दिया गया है, मतलब हमारा समा, हमारा जो लाइफ स्टाइल वो सही है अच्छा है ये पता नहीं है हमारे समाज के लोगों को। उस समाज के अंदर भी जो है इस तरह की जो टोना टोटका होता है, देखिए old wives tale, old wives tales का मतलब जो बूढ़ी औरत की जो कहानी होती है उसको कहते हैं, मतलब जो टोना टोटका एक जो होता है उसको कहते हैं, यानी कि सलाह। इसका जो अगर आप डिक्शनरी में ढूंढिएगा तो उसका मतलब ये होता है सलाह या सिद्धांत का एक अंश जो अक्सर स्वास्थ्य के मामले से संबंधित होता है, जिसे अतीत से लिया जाता है, लेकिन अब वो सलाह या सिद्धांत जो गलत माना जाता है, जैसे टोना टोटका, झाड़ फूक, ये जो होता है, इस तरह की चीज़ों को ओल्ड वाइफ्स टेल्स कहते हैं। समझ में आ गया आपको? आगे चलते हैं। अब एक एग्जाम्पल देते हुए लेखिका कहती है, one university graduate of my acquaintance, यानी विश्वविद्यालय से स्नातक पास मेरी एक परिचित, यानी एक दोस्त है महिला की जो कि ग्रेजुएट है, मतलब कि वो जो है स्नातक है, मतलब कि ग्रेजुएट है, उसके बारे में बताती है, हु अप्रोचेज हर प्रेगनेंसी, जो अपने गर्भधारण की ओर कदम बढ़ाई थी, मतलब उन्होंने जो है सो वो गर्भवती हो गई थी। तो एक एग्जाम्पल देता है अपने समाज के बारे में यूरोप के अंदर कि किस तरह से वहाँ पे जो है बच्चे की परवरिश होती है, उसके बारे में यहाँ पे एग्जाम्पल देती है। तो एक जो है सो एक ग्रेजुएट महिला थी जो प्रेग्नेंट हो चुकी थी, एज इफ मानो जैसे it were her term assign, उसकी जो मियाद है, मतलब जो बच्चा पैदा कर, बच्चा जो पैदा होने का जो अवधि है या मियाद है, निर्धारित कर दी गई थी। मेटिकुलसली फुटनोटिंग एवरी डेवलपमेंट, सावधानी पूर्वक हर गतिविधि यानी जो विकास हो रहा था उसके बदन में उसका ब्यौरा मतलब उसका जो डिटेल है वो कलम बंद कर रही थी, मतलब उसको लिख रही थी। मतलब वो ग्रेजुएट थी, पढ़ी लिखी थी, तो उसके अंदर जो भी चीज़ हो रहा था उसको, तो वो क्या कर रही थी, अपना कलम बंद कर रही थी, मतलब उसको डिटेल में कहीं पर लिख ले रही थी। उसके बाद दूसरा चीज़ यहाँ पर कहती है कि clung to her pre natal exercise, अपने पूर्व प्रसव के जो अमल है यानी उसका जो दस्तूर है उससे चिपकी हुई थी। मतलब जो भी डॉक्टर कहा था या जो भी चीज़ उसके समाज में प्रचलित थी उससे वो क्लंग टू है, मतलब चिपकी हुई थी, मतलब वो चीज़ करती थी। जैसे डॉक्टर ने कहा कि सुबह उठ के आपको जो है आधा घंटा चलना है, तो वो सुबह हर रोज़ उठकर जो है चलती थी। तो इस तरह से वो जो है जो दस्तूर था उससे वो चिपकी हुई थी। As a form of ritual observance, रीति रिवाजों के अनुसरण के रूप में, as well as a helpful preparation for physical and and exploit of child birth, साथ ही साथ प्रसव के समय जो शारीरिक दोहन से बचने के लिए ये ज़रूरी तैयारी कर रही थी। मतलब कि जैसे आप मान लीजिए कि आप प्रेग्नेंट हैं, मतलब आप जो है गर्भवती हैं, तो अगर आप हिलना डुलना नहीं कीजिएगा, डॉक्टर जैसे आपको सात से आठ महीने के बीच में कहता है कि आप खूब जो है घर का झाड़ू दें, आप जो है पोछा करें, मतलब जो काम है सारा काम आप करें। इससे क्या होता है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त में जो है आपका नॉर्मल डिलीवरी, मतलब कि जो आसानी से जो बच्चा बिना ऑपरेशन के बच्चा पैदा हो जाता है। तो इस तरह की जो प्रिपरेशन कर रही थी, मतलब वो सारा चीज़ कर रही थी, कोई भी ऐसा चीज़ नहीं था जिसको छोड़ रही थी जो कि आने वाले समय में जब लास्ट वक्त होगा बच्चा पैदा करते समय में शारीरिक दोहन, मतलब उसको तकलीफ से गुजरना पड़े, इस तरह का कोई काम नहीं कर रही थी। Performing them in deep silence and total recollection, और ये जो निभा रही थी ये सारी चीज़ को गहरी चुप्पी और कुल स्मरण में, मतलब कि बड़ी शांति से दिमाग को आसान चुपचाप और आसान संयम के साथ जो है ये सारा काम कर रही थी। At the same time every day, हर रोज़ ठीक उसी समय, कम हेल और हाई वाटर। आप देखिए ये एक फ्रेज है, कम हेल और हाई वाटर, इसका मतलब होता है किसी भी परेशानी के बावजूद, यानी जो भी परेशानी आ जाए लेकिन वो हर रोज़ ये काम, जो काम उसका था रूटीन, वो रूटीन को फॉलो करती थी। एज वेल, साथ ही साथ सी एब्जॉर्ब, वो देखती भी थी the old die hard superstition, पुरानी कट्टर अंधविश्वास जो था उसको भी मानने लगती। देखिए आदमी जब अपने सर पे आता है ना तो आदमी जो है सो ये टोना टोटका झाड़ फूक में खुद ब खुद चला जाता है, लोग इसको भी जो है सो करने लगते हैं। तो ये पढ़ी लिखी थी फिर भी जो है उसके समाज के अंदर जो प्रचलित टोना टोटका था या उसके अंदर जो कट्टर अंधविश्वास जो था समाज के अंदर बच्चे पैदा करने से रिलेटेड, उसको भी वो एब्जॉर्ब कर रही थी, उसको भी, उसका भी पालन कर रही थी। That acquiring equipment and apparel for the baby before the birth was bad luck. उसके समाज में एक जो है कट्टर अंधविश्वास ये था कि उसके मतलब यूरोपियन समाज में ये बताया जाता है कि जो बच्चा पैदा होने से पहले अगर उसके लिए कोई अप्रैल, अप्रैल का मतलब क्या होता है, अप्रैल का मतलब होता है जो कपड़ा होता है, क्लोथ्स होता है, उसको कहते हैं। तो कोई इक्विपमेंट यानी कोई जैसे खिलौना, इक्विपमेंट का मतलब जैसे झूला या कोई खिलौना या फिर कोई कपड़ा बच्चा होने से पहले अगर ले लिया जाए तो ये जो है बैड लक कहलाता है, मतलब ये बुरा होता है। मतलब आप मान लीजिए आप कोई गर्भवती महिला है, उसको बच्चा पैदा होने वाला है, तो अगर वो बच्चा पैदा करने से पहले कोई कपड़ा या कोई खिलौना या कोई झूला ले लेती है तो ये बुरा माना जाता है, बैड लक माना जाता है। तो ये सब समाज के अंदर एक सुपरस्टिशन जो यूरोपियन वेस्टर्न समाज है, जो कि अपने आप को जो क्या कहता है सुपर रेशनल समाज कहता है, उसके अंदर भी इस तरह की जो है एक डाई हार्ड सुपरस्टिशन जो है वो है। And so one of my child uh, god children shoot into the world without cribs and neck pin. और इस तरह से जो बच्चा उसका पैदा हुआ उस ग्रेजुएट लेडीज़ का, उस वो बच्चा जो है बिना किसी क्राइब के, क्राइब और नेक पिन, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ, क्राइब का मतलब हुआ खटोला जो होता है, जैसे झूला जो होता है उसको कहते हैं, और नेक पिन का मतलब होता है गुलबंद, जो रुमाल उमाल, यानी बच्चा बिना, क्योंकि लेडीज़ ये मानता था कि आ, समाज के अंदर कि कोई बच्चा पैदा होने से पहले कोई झूला या कोई कपड़ा खरीदना ये बैड लक था, तो वो खरीदी नहीं। तो जो बच्चा पैदा हुआ वो बच्चा ना उसके पास झूला था और न ही गुलबंद यानी कि जो रुमाल था, जो बच्चे को झाँपने का जो कपड़ा था वो भी नहीं था, क्योंकि ये माना जाता था कि अगर इसको पहले खरीद लीजिएगा तो आप जो है क्या होगा, आपका बच्चा, आपका बच्चा जो है सो बैड लक होगा आपके बच्चा के साथ। तो ये भी नहीं था उसके पास। Considerable effort had gone into seeing that, पर्याप्त प्रयास ये देखने के लिए किया गया कि the mother had every opportunity to enjoy her baby, माँ को अपने बच्चे का आनंद लेने का हर मौका मिल सके। But after her training of unmedicated child birth for month, unmedicated child birth ये ट्रेनिंग होता है। ट्रेनिंग क्या हुआ कि जैसे नॉर्मल डिलीवरी का एक ये होता है, नॉर्मल डिलीवरी एक होता है कि आपका ऑपरेशन से बच्चा होता है और एक बच्चा होता है जो कि नॉर्मल हो जाता है। तो नॉर्मल अनमेडिकेटेड मतलब बिना कोई मेडिसिन के, कोई मेडिके, मेडिकल हेल्प के बच्चा को नॉर्मल पैदा करने का जो ट्रेनिंग था वो भी ये जो है सो क्या कर रही थी महिला, वो मतलब ये ले रही थी। इन द इवेंट, उसी हाल में the hospital refuse to believe she was second stage of labour, अस्पताल ने ये विश्वास करने से इनकार कर दिया कि वो दूसरे चरण के श्रम, मतलब बच्चा पैदा होने से पहले माँ को जो होने वाला दर्द होता है उसमें थी। मतलब देखिए, बच्चा अगर कोई गर्भवती महिला है उसको दो तीन दर्द होता है, एक पहला दर्द होता है वार्निंग, दूसरा दर्द होता है और तीसरा फिर जो दर्द होता है, तीसरे दर्द के बाद बच्चा पैदा हो जाता है। तो जब वो मेडि हॉस्पिटल में गई थी तो हॉस्पिटल दूसरे लेबर पेन में थी, मतलब कि दूसरी बार उसका जो मतलब दूसरा जो दर्द होता है बच्चा पैदा होने से पहले उस लेबर पेन के अंदर थी, और लेकिन हॉस्पिटल वाले जो थे उसने रिफ्यूज़ कर दिया, उसने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं हो है। Until her daughter head had appeared, जब तक उसकी बेटी का सिर दिखाई नहीं देने लगा। मतलब जो बच्चा है वो जो गर्भाशय से, मतलब जो माँ की जो बच्चेदानी है उससे उसका सिर बाहर नहीं आने लगा, तब तक जो हॉस्पिटल वाला ये मानता ही नहीं था कि इसको लेबर पेन है।
The hospital staff was so uncooperative about breast feeding. Breast feeding का मतलब क्या होता है? जो आज छाती से माँ जो दूध पिलाती है उसको ब्रेस्ट फीडिंग कहते हैं। तो अस्पताल के जो लोग थे, उसके जो कर्मचारी थे, वो स्तनपान के लिए मतलब दूध पिलाने को लेकर इतने असहयोगी थे that mother and daughter discharge themselves after two days की माँ और बेटी दोनों को क्या किया कि माँ बेटी जो तंग आकर जो है दो दिन के बाद ही उसने क्या किया, अपना नाम कटवा लिया हॉस्पिटल से। मतलब कहने का मतलब यह है कि समाज के अंदर जो देखिए वेस्टर्न सोसाइटी के अंदर जो है सो ऑपरेशन पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है कि बच्चा ऑपरेशन से पैदा हो, लेकिन वहाँ पे ये महिला जो थी वो नॉर्मल डिलीवरी के लिए कर रही थी कोशिश। तो वहाँ के जो डॉक्टर थे या स्टाफ थे वो मानने को तैयार ही नहीं थे कि उसका दूसरा लेबर पेन यानी जो फाइनल स्टेज ऑफ पेन होता है बच्चा होने का, वो स्टेज में थी। और उसके बाद जब बच्चा पैदा भी हो गया तो फिर उसके बाद माँ को स्तनपान, और सबसे अच्छा देखिए एक बच्चे के लिए माँ के दूध से बेहतर क्या होता है, तो वो दूध, दूध पिलाने के जो पक्षधर नहीं थे, मतलब उसमें सहयोग नहीं कर रहे थे। इसकी वजह से क्या वो जो ग्रेजुएट लेडी थी वो दो दिन के बाद ही जो है अपना नाम कटवा लिया। तो इस तरह से जो है a child is born का पहला पार्ट का समापन हुआ। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दूसरे पार्ट को हम लोग कल डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि आप अगर बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट को जो है जाकर चेक कर सकते हैं। इसके अंदर पूरा इंडियन सिविलाइजेशन से लेकर a child is born सारा चैप्टर का जो है सो उसके अंदर को एक्सप्लेन ट्रांसलेशन मतलब पूरे चैप्टर को पढ़ाया है हमने, क्वेश्चन आंसर समरी को भी दिया है, साथ में आप इस बुक को भी खरीदें। इसमें फ़ायदा ये होगा कि आप घर पर बैठ के बिना किसी हेल्प के जो है आप तैयारी कर सकते हैं। जब तक आप मुंह नहीं खोलिएगा, देखिए दो चीज़ बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के बच्चे को परेशानी है। पहला चीज़ ये है कि उसको पढ़ने नहीं आता है, तो पढ़ने नहीं आता है तो यहाँ पे आपको हिंदी में पूरा जितना भी इंग्लिश का टेक्स्ट था उसको हिंदी में लिख दिया गया है, तो उसको पढ़ने में आपको आसानी हो जाएगी। दूसरी चीज़ के साथ साथ इसका जो है सो ट्रांसलेशन भी लाइन बाय लाइन किया गया है, तो आसानी से आप जो है इसको जो है जो है क्या कर सकते हैं कि पढ़ सकते हैं। अगर आप टीचर हैं तो इस किताब जरूर मंगवाएं, स्टूडेंट है तब भी इस किताब को मंगवाएं, उसको पढ़ना स्टार्ट करें। इंग्लिश बिना पढ़े हुए इंग्लिश आ ही नहीं सकती है। सौ में सौ स्कोर कर लीजिएगा, लेकिन यही सौ में सौ स्कोर जो है बाद में आपको जो है परेशानी होगी। Thank you so much for watching Coherent English classes.